देश के कोविड रोग्यों को वक्त पर ऑक्सीजन दिलाने के लिए फारतीय वायो सेना लगातार उराने भर रही है तो कहीं कोविड के खिलाब देश की जंग में भारतीय नौसेना ने भी मोचा संभाल लिया है अब नौसेना के वार्शिप बड़े ऑक्सीजन कंटेनर को ढटोकर जरूरत मंदों तक पहुचा रहे हैं उधर विदेशों से भी भारत को ऑक्सीजन और अन्य मेडिकल उपकरणों की सप्लाई का काम जारी है और भारतियनों से ना इसमें अहम भूमिका निभा रही है पिछले साल समुद्र सेतु अभियान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले वार्शिप आई-एन-एस ज्वाला ने ऑक्सीजन सप्लाई की पूर्वी कमान सभाल ली है तो वहीं आई-एन-एस तलवार विदेश से 40 मेट्रिक तन लिक्विड मेडिकल उक्सीजन के पुविड से लिक्विड मेडिकल वक्सीजन के यसे निट्री साथ घर लोट रहा है कुवेट से लिक्विड मेडिकल उक्सीजन के टैंक घर पहुचने के बाद ई-एन-स कॉलकता अन्नस अन्निमेडिकल सप्लाईयों के लिए दोहा और कतर के सफर पर है उधर ई-ए-एन- नोशेनाख के वार्शिप भी कोविट के खिलाब देश की जंग में कूद पड़े हैं। भारतिय नोशेनाख के वार्शिप देश के ओक्सिजन और अन्य मेडिकल सप्लाई के लिए लगातार मिशन पर हैं। ताके कोरोना के हमले से अब और सांसे उखडने से बचाई जा सके।